Welcome to Pankaj commerce classes. आज हम आपके लिए लेकर के आए हैं PRACTICE SET-6, जिसमें कि क्वेश्चंस दिए हुए नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशंस के और पार्टनरशिप के। तो आइए हम शुरू करते हैं आज का सेशन। आज का हमारा क्वेश्चन नंबर 1 है, the surplus or deficit revealed by income and expenditure account is transfer to. आय एवं व्यय खाते द्वारा प्रकट होने वाले आधिक्य अथवा कमी को अंतरित किया जाता है। Options A receipt and payment account प्राप्ति एवं भुगतान खाते में, B profit and loss account लाभ एवं हानि खाते में, सी कैपिटल अकाउंट पूंजी खाते में, डी कैपिटल फंड पूंजी निधि में। तो देखिए इसमें जो है ये जो, अ, surplus or deficit revealed by an expenditure income and expenditure account is transfer to. तो सरप्लस को हम कहाँ पर ट्रांसफ़र करते हैं? सरप्लस को ट्रांसफ़र किया जाता है कैपिटल फंड में। D is the, uh, right answer. Next question is life membership fees received by club is shown in. एक क्लब द्वारा प्राप्त आजीवन सदस्यता शुल्क को दिखाया जाता है। देखिए क्लब द्वारा प्राप्त जो आजीवन सदस्यता शुल्क है ये एक तरह से कैपिटल रिसिप्ट है और इसे हम कहाँ पे शो करेंगे? बैलेंस शीट में, लायबिलिटी साइड में। तो ऑप्शन देखिए A income and expenditure, B balance sheet आर्थिक चिट्ठा में, C receipt and payment account प्राप्ति और भुगतान खाते में, D none of these. Right option is B, that is balance sheet. Next question is payment of honorarium to secretary treated as. सचिव को मानदेय का भुगतान ये क्या है? ये एक तरह से रेवेन्यू एक्सपेंडिचर है। ऑप्शन देखिए capital expenditure, B revenue expenditure आएगा तो वे, C and income, D none of these. तो right answer is B. Next question is receipt and payment account is a. प्राप्ति और भुगतान खाता है। ए पर्सनल अकाउंट व्यक्तिगत खाता, बी रियल अकाउंट वास्तविक खाता, सी नॉमिनल अकाउंट नाम मात्र खाता और डी नन ऑफ दीज, इनमें से कोई नहीं। तो राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा? बी, ये प्राप्ति और भुगतान खाता क्या है? रियल अकाउंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए income and expenditure account is a आय व्यय खाता है। Option A personal account, B real account, C nominal account and D none of these. तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? C, that is nominal account. Next question is which of the following is not a not for profit organisation. निम्न में से कौन लाभ ना कमाने वाली संस्था नहीं है? देखिए लाभ ना कमाने वाली संस्था नहीं है इनमें से कौन सा? तो ऑप्शन देखिए कॉलेज महाविद्यालय, बी स्पोर्ट क्लब खेलकूद, सी मारुति उद्योग मारुति उद्योग और डी, अ, हॉस्पिटल, अ, जो है। तो इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा? सी दैट इज मारुति उद्योग। Next question income and expenditure account generally indicates. आय तथा व्यय खाता सामान्यतः दिखता है। ए सरप्लस अकाउंट, अ, दिखाता है। ऑप्शंस क्या है इसमें? सरप्लस डेफिसिट अधिक घाटा, बी कैश अकाउंट रोकड़ से, सी कैपिटल फंड पूंजी कोष और D net profit net loss. तो देखिए आय और व्यय खाता जो इनकम एक्सपेंडिचर अकाउंट बनाते हैं तो उसमें या तो सरप्लस आता है या डेफिसिट आता है। तो A is the right answer. Next question is The excess of assets over liabilities in non trading concern is treated as, गैर व्यापारिक संस्थाओं में, अ, देयताओं होना चाहिए तो देयताओं पर, अ, परिसंपत्तियों के आधिक्य को कहते हैं। The excess of assets over liabilities in non trading concern is, तो देखिए गैर व्यापारिक संस्थाओं में जो भी लायबिलिटीज पर लायबिलिटी, लायबिलिटीज पर असेट्स का एक्सेस होता है, तो ऑप्शन देखिए उसमें क्या क्या है, A capital fund, B capital, C profit, D net profit. तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, A capital fund is the right answer. Next question, in non trading concern excess of income over expenditure is called, गैर व्यापारिक संस्थाओं में व्यय पर आय की अधिकता को कहते हैं। ऑप्शन देखिए A profit, B surplus, C loss, D deficit. तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, B that is surplus. Next question is income and expenditure account is made, आय व्यय खाता बनाया जाता है। ऑप्शन देखिए बाई फर्म, फर्म के द्वारा, बाई नॉन ट्रेडिंग कंसर्न गैर व्यापारिक संस्थाओं द्वारा, बाई सोल ट्रेडर एकाकी व्यापार द्वारा और बाई कंपनी, कंपनी के द्वारा। तो देखिए इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा, ये गैर व्यापारिक संस्थाओं द्वारा बनाया जाता है आय व्यय खाता। तो इस तरह से B is the right answer. Next question is compute rent for the year ended 31 March 2020 from the following. निम्नलिखित से 31 मार्च 2020 को समाप्त वर्ष के लिए किराए की गणना करें। और ये देखिए आउटस्टैंडिंग रेंट है फर्स्ट अप्रैल 2019 को और ये 31 मार्च 2020 को। प्रीपेड रेंट दिया हुआ है पा-, 5600 स्टार्टिंग का है, ओपनिंग है, और ये क्लोजिंग का 31 मार्च 2020 का 10,400। जो rent paid during the year है वो 2,97,800 है। ऑप्शंस नीचे दिए हुए हैं, कैसे इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे आइए चेक करते हैं यहाँ पर। तो ये सबसे पहले हम लोग rent paid during the year 2,97,800 को हम यहाँ पर लिख लेंगे। इसके बाद फिर जो आउटस्टैंडिंग रेंट है ये फ-, ओपनिंग है फर्स्ट अप्रैल 2019 को, तो हम ऐसा मान के चलेंगे कि इसको सबसे पहले हम पे करेंगे 19,000 को हम इसको पहले पे करेंगे। जब 19,000 को हम पे कर देंगे पहले तो हमारा आ जाएगा 2,78,800। अब इसके बाद में ये 14,000 आउटस्टैंडिंग ये करंट ईयर का है तो इसको हम ऐड कर लेंगे, 14,000 को ऐड कर लेंगे। तो देखिए ये हमारा आ जाएगा 2,92,800, 2,92,800। अब देखिए प्रीपेड रेंट दिया हुआ, तो प्रीपेड रेंट का जो ओपनिंग है ये पहले ही हम पेड कर चुके तो हम इसको प्लस कर लेंगे। कितना प्लस करेंगे, 5,600 को प्लस करने पे जो हमारा आंसर आएगा 2,98,400, 2,98,400।
और इसके बाद में नेक्स्ट जो ये प्रीपेड ये दे रखा है क्लोजिंग का 10,400, तो इसको हम क्या करेंगे, 10,400 को माइनस कर लेंगे और माइनस करने के बाद हमारा जो ऑप्शन आंसर आएगा वो 2,88,000 है। तो इस तरह से देखिए आप जो, अ, आंसर हमारा निकल करके आ रहा है वो इसका बी है। अब B is the right answer. बात करते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है subscription received during the year 2019-20 1,50,000, outstanding subscription as on 31 March 2019 is 1 lakh, the amount shown in the current year subscription. देखिए करंट ईयर की सब्सक्रिप्शन की ही बात कर रहे हैं यहाँ पर कि 2019-20 में कितना अमाउंट मिला है वो 1,50,000 है और आउटस्टैंडिंग सब्सक्रिप्शन ये पिछले साल का दिया हुआ। देखिए 19-20 का है, कब से स्टार्ट होगा, 1 अप्रैल, अ, 19 से शुरू होगा, 31 मार्च 2020 तक जाएगा और जो आउटस्टैंडिंग सब्सक्रिप्शन है वो पिछले साल का है। तो क्या हो जाएगा, हम इसको क्या करेंगे, हम ये मान के चलेंगे कि भाई ये 1 लाख का जो अमाउंट है वो इसी में इंक्लूडेड है, जो करंट ईयर का अमाउंट रिसीव हुआ इसी में इंक्लूडेड है, तो इसको क्या करेंगे, एक्सक्लूड करेंगे, इसको बाहर करेंगे। तो 1,50,000 में से जो प्रीवियस ईयर का 1 लाख है उसको हम कर देंगे लेस और इस तरह से देखेंगे कि जो हमारा राइट आंसर आएगा वो कितना आ जाएगा, 50,000 आ जाएगा। तो राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा, C is the right option. Next question is in the absence of any agreement the profit and losses of the firm are shared. किसी समझौते के अभाव में साझेदारी फर्म के लाभ हानि का विभाजन किया जाता है। ऑप्शन देखिए, ए इक्वली बराबर बराबर, in capital ratio in different proportion और नन ऑफ these. तो आपको मालूम है कि अगर पार्टनरशिप डीड साइलेंट होता है तो जो प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो है वो इक्वली हो जाएंगे, तो equally is the A is the right answer. Next question, in the absence of partnership agreement interest on partners loan, partners के लोन पर क्या रेट ऑफ इंटरेस्ट है? तो ऑप्शन देखिए ए 5%, बी 6%, सी 8% पर एनम और डी 4% पर एनम। तो राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा, 6% per annum is the right answer. The interest on partners capital account is to be credited. तो साझेदारों के पूंजी खातों पर ब्याज को क्रेडिट किया जाता है। अब देखिए इंटरेस्ट ऑन कैपिटल को क्रेडिट कहाँ पर किया जाएगा, ऑप्शन देखिए profit and loss account, interest account, partners capital account, D none of these. तो जैसा कि आपको मालूम है कि इंटरेस्ट ऑन कैपिटल जो पार्टनर्स को दिया जाएगा वो पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट में ही क्रेडिट करेंगे। C is the right option. Next question, the interest on capital account of partners under fixed capital method is to be credited. देखिए जो कैपिटल अकाउंट बनाए जाते हैं वो दो तरह से बनाए जाते हैं, फिक्स्ड कैपिटल मेथड से और फ्लक्चुएटिंग कैपिटल मेथड से। तो फिक्स्ड कैपिटल मेथड में दो तरह के अकाउंट ओपन करे जाते हैं, पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट और पार्टनर्स करंट अकाउंट।
अगर कैपिटल फिक्स्ड मेथड से हम क्वेश्चन लगा रहे हैं तो जो कुछ भी होता है एक कैपिटल को छोड़ करके और बाकी इंट्रोड्यूसिंग कैपिटल और विड्रॉइंग कैपिटल, विड्रॉल कैपिटल को छोड़ करके बाकी की सारी चीज़ें हम कहाँ पे ले जाते हैं, करंट अकाउंट में शो करते हैं। तो इस प्रकार हमारा जो राइट ऑप्शन होगा इसका D, partners current account is the right answer. In an ordinary partnership maximum number of partners partners can be, तो एक सामान्य साझेदारी में साझेदारों की अधिकतम संख्या है, तो C is the right answer, 50 is the right answer. Current account क्या है, चालू खाता है। पर्सनल अकाउंट व्यक्तिगत खाता, बी रियल अकाउंट वास्तविक खाता, सी नॉमिनल अकाउंट और डी नन ऑफ दी। तो करंट अकाउंट चालू खाता है, A personal account is the right answer. Interest on partners capital is calculated on, साझेदारों की पूंजी पर ब्याज की गणना होती है। ऑप्शन देखिए, ओपनिंग कैपिटल पे, क्लोजिंग कैपिटल पे, average capital, D none of this. तो याद रखिए हमेशा कि इंटरेस्ट ऑन कैपिटल कैलकुलेट किया जाता है हमेशा ओपनिंग कैपिटल पे। Right answer is the A, at capital at the beginning. Next question और हमारा आज का last question, partnership agreement can be, साझेदारी समझौता हो सकता है, कैसे हो सकता है? ए ओरल, बी रिटर्न लिखित, सी ओरल आर रिटर्न और डी नन ऑफ दीज, इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर होगा सी ओरल आर रिटर्न, दोनों तरह से हो सकता है। तो देखिए आज के ये 20 क्वेश्चन थे और आने वाले समय में हम आपके साथ हाजिर होंगे PRACTICE SET 7 लेकर के। आज के लिए बस इतना ही, थैंक यू।
Now, students can enjoy online mode of digital learning with official app of Pankaj Commerce Classes available in Play Store.